नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नजर से। अभी हाल में NCERT ने हमारे स्कूल के छठी से लेके बारहवीं कक्षा तक की जो इतिहास की जो किताबें थी उसके सिलेबस में काफी मेजर फेरबदल किया है। ये 2014 के बाद से सबसे मेजर चेंजेस हैं। gujarat 2002 के दंगों का रेफरेंस इसमें से हटा दिया गया है। Emergency के बारे में भी कई सारे चीजों को हटा दिया गया है। Emergency लगाने का जिक्र जरूर है, लेकिन Emergency से क्या सोसाइटी और हमारे डेमोक्रेसी में क्या डैमेज हुआ था उसके बारे में नहीं बताया जाएगा। तो आज हम इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। हमारे साथ हैं सुचेता महाजन, जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं और बहुत ही जानी मानी और प्रसिद्ध इतिहासकार हैं। तो सुचेता जी, सबसे पहले तो हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। हम ये जानना चाहते हैं, हम और आप काफ़ी लंबे समय से इतिहास, राजनीति, इन सब चीज़ों के ऊपर बात करते आ रहे हैं, लेकिन क्या वजह है कि हर कुछ सालों में इतिहास और इतिहास का अध्ययन को लेके स्कूल कॉलेजों में किस तरह का इतिहास पढ़ाया जाएगा उसको लेके इतनी राजनीतिकरण क्यों होती रहती है?
ये सवाल आ, मैं भी अपने आप को कई बारी पूछती हूँ कि इतिहास ही क्यों? उससे जुड़े हुए कुछ सब्जेक्ट भी हैं, उनको भी इसी चपेट में लाया जाता है। पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी से भी आपने अभी Emergency का जिक्र किया।
जी।
लेकिन इतिहास एक ऐसा क्षेत्र है जिसका राजनीतिकरण विशेष तौर से मैं कहूँगी कि जब बीजेपी की सरकार आती है, एनडीए की सरकार आती है, कहने के लिए कि जो राइट विंग सरकार आती है, तब इसका राजनीतिकरण ज़्यादा होता है।
हम्म।
और मैं इस बात को इसलिए अंडरलाइन कर रही हूँ शुरू में ही, क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं कि जो सरकार आती है वो अपने नज़रिए से इतिहास को लिखवाती है।
जी। हम्म।
ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जब कांग्रेस की सरकार आई, लेकिन जो पुस्तकें थीं, उन्होंने जो पुरानी पुस्तकें जो हटाई गई थी वो उनको वापस नहीं लाए, जो कि उनको शायद करना चाहिए था।
जी। हम्म। जी। हम्म। करना चाहिए था।
लेकिन उसके जरिए उसके मतलब वो उन्होंने नहीं किया और उन्होंने एक नए सिरे से जो नए नया रिसर्च है और नए एक पेडागॉजी है, उससे लिखे हुए उन्होंने जो नई पुस्तकें इतिहास की जो हैं उनको नया एनसीएफ आया, नया नई किताबें लिखी गई, तो जो कि बहुत ही क्रिटिकल थी कांग्रेस की ही।
हम्म। जी। जी। हम्म।
तो कांग्रेस मुझे लगता है इस बारे में काफ़ी लिबरल है।
जी।
मतलब वो अपनी विचारधारा जो है वो नहीं थोपती है।
आपने ये जो बात बताई कि कई बार इतिहास के सिलेबस में बदलाव किया जाता है लेकिन सरकार बदल जाती है, तो इसके बारे में मेरे को एक अभी हाल में हम अजमेर गए थे, तो अजमेर के जाने के ठीक पहले पृथ्वीराज फिल्म को लेके बहुत कंट्रोवर्सी हुई थी।
हम्म। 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 हम्म।
अक्षय कुमार से लेके बहुत और लोग हम लोगों को किस तरह का इतिहास हमको पढ़ना चाहिए और किस तरह का इतिहास हमको पढ़ाना चाहिए उसके बारे में चर्चा हो रही थी।
हम्म। हम्म।
अब अजमेर में आपको पता होगा कि अजमेर ही उनकी कैपिटल थी पृथ्वीराज की, वहाँ के वो राजा थे और वहाँ पे एक मेमोरियल है जो हमें पता चला कि भारतीय जनता पार्टी की जब कभी सरकार थी तो वो बनाई गई थी।
हम्म। हम्म।
तो जाहिर सी बात है कि थोड़ी सी कौतूहल थी कि हम वहाँ क्या है, तो हम वहाँ गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ जाके देखा कि जो पृथ्वीराज स्मारक जो बना हुआ है वहाँ वही चीज को दोहराया गया है जो एक मिथक कहानी पृथ्वीराज के बारे में बताया जाता है कि उनको आखिरी हिंदू राजा के तौर पे पेश किया जाता है, जो कि आप भी जानती हैं और इसके बारे में हमने हमारे कार्यक्रम में चर्चा भी की है एक और दूसरे इतिहासकार से कि वो बिल्कुल एक बाद की कहानी है, वो उसकी बिल्कुल अलग थी, वो दिल्ली के राजा कभी थे नहीं, वो तो अजमेर के राजा थे।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
तो ये हमेशा देखने को मिलता है हमको कि इतिहास में को बदला नहीं जाता है जब कभी पॉलिटिकली उसको बदला बदल दिया जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि जो NCERT के किताबों के बारे में जो सिलेबस में जो चेंजेस आए हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि इन्होंने जो हम लोग जो बोलते हैं मध्यकालीन पीरियड है उसको एकदम से छोटा कर दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
इनको समस्या होती है कि मध्यकालीन पीरियड जो है काफ़ी करीब हजार साल के करीब का लंबा पीरियड जिस तरह से हम लोग ट्रीट करते हैं किताबों में, एक तो कि बहुत लंबा पीरियड था तो उस पीरियड को हम लोग ये नहीं बोल सकते कि हजार साल से कुछ हिंदुस्तान में हुआ ही नहीं।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
दूसरी बात यह है कि उसको ये लोग मुस्लिम युग की तरह पेश करते हैं।
हम्म। हम्म।
इतिहासकार के तौर पर आपको क्यों लगता है मतलब कि ये इसको इस तरह से स्ट्रेट जैकेट तरीके से नहीं देखा जा सकता है?
हम्म। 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 हम्म।
बहुत लोगों ने काम किया है इस पे, आपने भी इस पे बहुत काम किया है, तो जरा इसके बारे में बताएंगे कि ये जो है कि दिल्ली सल्तनत और मुगलों का रेफरेंस बिल्कुल हटा देना, जो टेरिटोरियल एक्सपेंशन होता है, जो उत्तर से लेके दक्षिण, पूरब और पश्चिम में उस पीरियड में मिडिवल जो दिल्ली से जो किंगडम चलती हैं वो वहाँ पे जाती हैं, और किस तरह से एक राजनीतिक और सामाजिक इंटीग्रेशन होता है पूरे देश में, जो हम आज बोलते हैं कि मिली जुली जो संस्कृति है, एक तरह से वहीं पे मंथन होता है उसी दौर में, और उसी को हटा देना चाहते हैं ये लोग।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ये तो बहुत इसके पीछे जो राजनीति है ये बहुत ही क्लियर है और ये बहुत दुख की बात है कि जो एक कॉलोनियल व्यू था ना इतिहास का, जो एक कॉलोनियल पर्सपेक्टिव था जिसमें मुस्लिम पीरियड कहा जाता था,
जी। जी। हम्म।
तो वो ही दोबारा से जो ये कम्युनल अब जो ये विचारधारा से जो ये सारे डिलीशंस हो रहे हैं उस पर्सपेक्टिव से, तो वो पुराना कॉलोनियल इंटरप्रिटेशन जो है वो वापस लाया जा रहा है।
हम्म।
तो इसमें हम देखते हैं कि जैसे आपने कहा कि एक तो जो अचीवमेंट्स थे उस समय के, जैसे आपने बताया जो एक्सपेंशन था, जो एकीकरण था, उसके अलावा प्रोफेसर महालक्ष्मी इतिहास विभाग जेएनयू से हैं, उन्होंने अभी इसके पूरा लेख लिखा है ये NCERT डिलीशंस पर।
हम्म। जी जेएनयू में। हम्म।
तो उन्होंने बहुत सी इसमें जो जो इसके पहलू हैं उन्होंने उसको पॉइंट आउट किया है।
हम्म।
और उसमें ये भी है कि इतनी छोटी छोटी बातें हैं, जैसे कि बचकानी बातें, जैसे महमूद गजनी का जहाँ जिक्र हुआ है तो उसके नाम के पहले सुल्तान शब्द हटा दिया, उनके नाम के आगे से सम्राट शब्द हटा दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अकबर का जो पूरा एक लिबरल तरीके से एक व्यू है उसको हटा देना, ये एक जो विचारधारा है इसके पीछे ये बहुत क्लियर आ रही है।
हम्म।
मतलब हम हर चीज़ में राजनीति लाना शायद इतना सही नहीं होता कई बारी, और मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि इसको अलग से एक एकेडमिक तरीके से देखा जाए, लेकिन क्या करें, ऐसे जो पार्टी कहती है, जैसे अमित शाह जो बीजेपी के प्रेसिडेंट हैं, सॉरी थे, जो बीजेपी के नंबर टू हैं और होम होम मिनिस्टर हैं, तो उन्होंने हाल ही में एक बुक का, का लॉन्च हुआ था दिल्ली में शायद दस जून को, उस किताब का नाम था Maharana thousand years of foreign rule.
जी। हम्म। हम्म। थे। वैसे कुछ लोग मानते हैं कि शायद वो अभी भी प्रेसिडेंट हैं इफेक्टिवली। जी। जी। हम्म।
तो उस पे, उस अवसर पे उन्होंने बहुत क्लियरली स्पष्ट किया, एक डायरेक्टिव जैसे दे रहे हैं इस ये डिलीशंस को जैसे वो समझा रहे हो हमें, जिसमें उन्होंने कहा कि ये पीरियड जो है ये हजार साल में जो है हम मुगलों को ही क्यों हम इम्पोर्टेंस दे रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
और उन्होंने कहा कि जितनी और डायनेस्टीज हैं, और उन्होंने पूरा लिस्ट उन्होंने दिया वहाँ से लेकर गुप्ताज, मौर्याज, उसके बाद आगे का पीरियड चलकर उन्होंने अहोम डायनेस्टी की किस तरह से उन्होंने मुस्लिम रूलर जो है उनको किस तरह से उन्होंने अपोज किया।
हम्म। जी। हम्म।
तो कहने का मतलब है ये जो, और फिर उन्होंने कहा कि पल्लवा और पांड्या, चोला, मतलब जितने भी नॉन मुगल और नॉन दिल्ली सल्तनत की जितनी डायनेस्टीज हैं उन सबको गिनवा दिया और कहा कि इन पे रिसर्च होनी चाहिए, ये हमारी history है जिसको हमें रीराइट करना है।
हम्म। हम्म। जी।
तो मतलब पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव जो है, जो पार्टी के दर्शा रही है और जो ग्राउंड लेवल पे जो NCERT कर रही है, हालाँकि जो डायरेक्टर हैं NCERT के सकलानी साहब, उन्होंने अभी कहा कि ये सब मेरे आने से पहले हुआ है, लेकिन इतना क्लोज मैच है
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
पार्टी स्पोक्समैन, पार्टी लीडर्स और जो NCERT के डिलीशंस हैं उनके बीच में टोटल मैच है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए बिल्कुल हमें, मुझे तो यही लगता है कि एक पॉलिटिकल, एक राजनीतिक, एक विचारधारा है, पर्सपेक्टिव, और वो पर्सपेक्टिव क्या है?
हम्म।
वो ये पहले तो कहते थे कि अच्छा लेफ्ट जो व्यू है उसको क्रिटिसाइज किया जाता है कि देखो ये लोग मकौले की औलाद हैं, नाम से रोमिला थापर, बिपिन चंद्रा, सभी को लेफ्टिस्ट राइटर्स जो कि थे कथित कथित लेफ्टिस्ट, हालाँकि उनकी किताबें बिल्कुल भी कुछ लेफ्टिज्म नहीं था, बिल्कुल लिबरल उदारवादी विचारधारा से लिखी गई थी।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
लेकिन पहले समय में ऐसा था कि जब बीजेपी और आरएसएस की तरफ से एक क्रिटिक आता था इस हिस्टोरियोग्राफी का, तो वो इसी चीज को लेके आता था कि ये लोग जो है मुस्लिम को अपीज करते हैं और जो मुस्लिम अचीवमेंट है उसको वो आगे बढ़ाते हैं, हिंदू अचीवमेंट नहीं दिखाते।
हम्म। उसको आगे बढ़ाते हैं और हिंदू अचीवमेंट को को बिल्कुल दरकिनार करके रख दिया है।
या, हाँ, लेकिन अब अंतर क्या है? अब जो कहा जा रहा है कि क्रिटिसिज्म का टाइम खत्म हो गया है, क्रिटिक की जरूरत नहीं है, अब आगे बढ़िए और अपनी history लिखिए, रीराइट योर ओन history. उसका एक तरह से एक अपील कह लो या एक आह्वान कह लो, there is a call to rewrite history, जो कि जैसे कि एक हम एक नेक्स्ट एक अगले दौर में अब आ गए हैं कि अब क्रिटिक का जमाना नहीं रहा, डिलीशंस कर दो, उससे पता लग जाए कि हमारा जो रास्ता साफ है आगे के लिए।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और एनसीएफ तो बिठाई दिया है जो नया है, और उसकी जो कॉम्पोजिशन है उससे बहुत क्लियर है कि किस तरह के लोग हैं उसमें, और उनको जो बहुत क्लियरली जो डायरेक्टिव दिया है वो ये है कि आप अब ऐसा इतिहास लिखिए जिसमें जो गैर मुस्लिम शासक हैं, जो गैर मुस्लिम रिफॉर्मर्स हो सकते हैं, जैसे कि मीराबाई हो, अब उनको इम्पोर्टेंस दी जाए, और जो एक आरएसएस,
हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म। जी। हम्म। आप कबीर रहीम की बात ना करें, लेकिन आप सिर्फ तुलसीदास और आप मीराबाई की ही बात करें।
हाँ बिल्कुल। मीराबाई की बात करें, हाँ।
तो ये तो आ, मतलब भक्ति मूवमेंट जो है सबको पता है कि एक तरह से ये विद्रोह का मूवमेंट था।
हाँ। बिल्कुल।
इस्लाम में भी सूफी एक तरह से चला और दूसरी तरफ़ हिंदू धर्म मानने वालों में से भक्ति चला था, उसके बारे में बहुत काम हुआ है।
हम्म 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 हम्म
आप बात कर रही थी कि किस तरह से राजनीति में इंटरफेरेंस हो रही है, थोड़ी सी जानकारी ऐड कर रहा हूँ, हो सकता है कि दर्शकों को भी वैल्यूएबल लगे ये।
हम्म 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 हाँ।
ये जो N C F N C R T को नेशनल करिकुलम बनाने के लिए जो चीज़ें बनाई, उसमें एक नेशनल स्टीयरिंग कमेटी है जिसके बारह मेंबर हैं।
राइट। हम्म। हम्म हम्म
उसमें N B T national book trust के चेयरमैन गोविंद प्रसाद शर्मा जी भी हैं।
हम्म
वो कौन है? वो विद्या भारती जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का सबसे बड़ा नेटवर्क, स्कूलों का जो नेटवर्क है पूरे देश भर में, उसके वो हेड रह चुके हैं।
हम्म पढ़ा स्कूल्स का सही कह रहे हैं। हम्म
तो ये तो डायरेक्ट इंटरफेरेंस के आगे कुछ नहीं होता।
हम्म
दूसरी बात यह कि आप अमित शाह जी की बात कर रहे थे, आज से अक्टूबर 2019 में मुझे याद है, क्योंकि उस समय मैंने उसके बारे में मैंने लिखा भी था, वो बनारस के बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में गए थे और उन्होंने वहाँ कहा था कि वक्त आ गया है कि हमारा इतिहास लिखना चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल। हिंदू यूनिवर्सिटी लिखा जाए बिल्कुल।
अभी अक्षय कुमार की ज़िक्र हो रही थी तो उन्होंने पृथ्वीराज सिनेमा के बाद जो पब्लिसिटी इंटरव्यूज़ किए उसमें उन्होंने कहा कि I have no problems in studying Mughal history but we must also know about our kings.
हम्म अच्छा आवर hmm there Kings हाँ।
तो our kings and their kings, ये क्या ये कैटेगराइजेशन सही है? इतिहासकार के तौर पर आपको ये कैटेगराइजेशन सही लगता है, चाहे अक्षय कुमार का हो चाहे अमित शाह का हो, कि हमारे हमारा इतिहास लिखा जाना चाहिए, आवर किंग्स के बारे में पढ़ा जाना चाहिए, पढ़ाया जाना चाहिए, इसके बारे में बताएँ।
हम्म हम्म। ये बिल्कुल गलत है कि देम एंड आवर्स, मुस्लिम्स को जिस तरह से अदरिंग का जो पूरा प्रोसेस है, प्रक्रिया है, और ये मतलब समाज में जो हो रहा है, जिस तरह से पूरे मुस्लिम संप्रदाय पर एक पूरा जैसे हल्ला बोल हुआ हो रखा है पिछले कुछ सालों से, और किताबों में देखें और इतिहास के लेखन में देखें तो वहाँ पर भी वही चीज़ रिफ्लेक्ट हो रही है।
जी। जी। जी।
मुझे तो आश्चर्य ये होता है कि इतना डायरेक्ट रिलेशन राजनीति में और इतिहास लेखन में पहले कभी नहीं देखा।
हम्म।
मतलब पहले भी बीजेपी की सरकारें आई हैं,
2014 2014 के बाद से कुछ ज्यादा ही हो रहा है, लेकिन उसके पहले भी हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे।
कुछ ज्यादा ही हुआ है, पहले भी हुआ है, पहले भी हुआ, लेकिन इस तरह का असर्शन नहीं था। उस समय ज्यादा क्रिटिक था। अब ये है कि वो दौर हो चुका है क्रिटिक का। अब जो है अमित शाह ने तो जिस शायद जिस आ, मंच की आप बात कर रहे हैं बीएचयू में, जहाँ पर वो स्कंद गुप्त का आ, सेमिनार था, वो था उस पर, उसमें तो शायद उन्होंने कहा कि आ, हमें अब अगले स्टेप लेना चाहिए।
जी। जी हाँ। जी जी बिल्कुल, स्कंदगुप्त के बारे में हाँ बिल्कुल। हाँ।
हम लेफ़्ट, मुगल या ब्रिटिश हिस्टोरियन, तीन उन्होंने कैटेगरी डायरेक्टली उन्होंने उनको रेफर किया और कहा कि ये तीन हिस्टोरियन जो हैं इन विचारधाराओं के, तो इनके इनको क्रिटिसाइज करने का समय अब निकल चुका है, अब हमें आगे बढ़कर अपना इतिहास लिखना है।
हम्म। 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 हम्म।
और मुझे लगा कि अहोम के बारे में भी कितना डायरेक्ट लिंक है जो असम में राजनीति है उससे, कि वहाँ पर जिस समय तरह से सिर्फ़ बीजेपी
हम्म। हम्म। ये हमारे हमारे राजा थे और उसके बाद में मुसलमान आए। तो मुसलमान वही फॉरेनर वाला जो नैरेटिव है उसको किस तरह से स्थापित करें ताकि हमारी कंटेम्प्रेरी राजनीति चले इतिहास को बेसिस बनाकर।
हाँ बिल्कुल। नहीं हाँ। और और अगर आप उसको पढ़ें कि अगर वो दस राजाओं की या दस डायनेस्टी की लिस्ट है जिसमें पांडवा, चोला इत्यादि के नाम है कि इनको इग्नोर किया गया है और मुगलों पे ज़्यादा एम्फेसिस है, लेकिन जो ये लिस्ट देकर लेकिन सबसे ज़्यादा बात किस भी कर रहे हैं?
हम्म।
अहोम पे, क्योंकि असम ऐसा क्षेत्र है जो कि आज के डेट से पिछले कुछ सालों से हम देख रहे हैं, वहाँ की राजनीति किस तरह से पूरा सीए को लेके एंटी मुस्लिम और सिटीजनशिप का मसला और वो पूरा है, उसका कितना डायरेक्टली जो आज हो रहा है ग्राउंड लेवल पे और फिर इशारा हो रहा है अहोम पे।
हम्म। हम्म।
अहोम पे इतना ज़ोर क्यों आ रहा है? क्योंकि वो असम की आज की राजनीति से और देश की राजनीति से जो सिटीजनशिप का मसला है और एंटी मुस्लिम जो पूरा नैरेटिव है जो हम देख रहे हैं वो पूरा असम से फिट होता है।
जी। हम्म।
तो इतना डायरेक्ट जो एक तरह से मैच है ये शायद मिलना हमें मुश्किल है। लेकिन आपकी जो बात है कि एक समाज के तौर से अगर देखा पर देखा जाए, ये आदर का जो है कि मुस्लिम और हिंदू इन इस बीच की our history their history, ये इतना गलत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुगल सभी जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है कि मुगल जो थे उन्होंने भारत को अपनाया। इसमें बेशक अगर हम अबुल फजल की नूर सिफर उनकी कविता देखें या जो उस समय के अकबर की रचनाएँ देखें, मतलब कोई भी अगर हम बाबर से लेके अकबर तक, शाहजहां का जो कंट्रीब्यूशन था, दिल्ली सल्तनत के समय के जो अचीवमेंट्स हैं, तो आज भी दिल्ली जैसे शहर में हम रह रहे हैं जिसमें हम जहाँ भी रह रहे हैं हमारे आसपास जो मॉन्यूमेंट है, जो आर्किटेक्चर है, ये सब इसी पीरियड का है।
हम्म। हम्म।
क्या ये फॉरेन रूल है? ये तो सभी दिख रहा है, मतलब बहुत एक तरह से ऑब्वियस बात है कि ये हमारी दिल्ली है, इसमें इतनी सेवन सिटीज ऑफ़ दिल्ली सारी इसी पीरियड की हैं।
जी। जी जी। हम्म।
ये इसके बारे में ये मुस्लिम रूल कहना और हिंदू रूल उसको अलग से करना, ये तो बिल्कुल इतिहास के साथ तो एक खिलवाड़ हो रहा है।
ये ये जी। जी। You know ये जो मुस्लिम रूल, मुस्लिम पीरियड, किसी भी आ, सरकार साम्राज्य का को हम लोग कैरेक्टराइज बादशाह या नेता या प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री के आधार पर नहीं कह सकते।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
क्या हम आज कह सकते हैं कि चूंकि आज नरेंद्र मोदी ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो हिंदुस्तान में ओबीसी राज स्थापित हो गया है?
हम्म। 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 हम्म।
शायद हम नहीं कह सकते, क्योंकि हम देखेंगे कि जो रूलिंग जो इंस्टीट्यूशंस हैं वहां पे किस जाति के लोग हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसी तर-, तरह से इतिहासकार के तौर पर जब आप मध्यकालीन पीरियड को देखते हैं, चाहे अकबर हो, चाहे शाहजहां हो, चाहे बाबर हो, दिल्ली के गद्दी पे तो वो थे, दिल्ली तो नहीं, खैर आगरा के गद्दी पे ज्यादातर समय थे, दिल्ली मुंह से निकल जाता है गलती से, लेकिन वही, लेकिन रूलिंग क्लासेस जो मिडिवल पीरियड है, जो हजार साल का इतिहास को बिल्कुल छोटा करके एक पन्ने में घुसा देना चाहते हैं, इसमें रूलिंग क्लासेस क्या थे?
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। नहीं, दिल्ली भी थे, हाँ। हम्म। हम्म।
एक नॉन हिस्टोरियन के तौर पे मैं जितना समझता हूं कि मुगल्स रूल जरूर कर रहे होंगे, बादशाह जरूर रहे होंगे, लेकिन उनके कोलैबोरेशंस, उनके पार्टिसिपेटिव, पार्टिसिपेटिव जो पार्टनरशिप्स थे वो तो सब हिंदू बादशाहों के साथ थे।
बिल्कुल। श्योर। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पूरा राजस्थान, जो आज का जो राजस्थान है, वहां के सारे लोग। तो इसके बारे में जरा बताएंगे कि कॉम्पोजिशन ऑफ रूलिंग क्लासेस क्या था मिडेवल पीरियड में, वो चाहे मुगलों का हो चाहे दिल्ली सल्तनत का हो, किस हद तक लोकल रूलिंग एलिट के साथ उन्होंने पार्टनरशिप स्ट्राइक की।
ये आपने खुद ही इतनी अच्छी तरह से बात कही है कि जो राजपुताना का पूरा क्षेत्र था वहाँ अलग-अलग
जी नहीं, राजपुताना का तो क्षेत्र मैं अभी अजमेर गया था तो, तो फ्रेश काफी कई जगह पे इतिहास सुनते हुए आ रहे हैं, तो फोकलोर सुनते हुए आ रहे हैं और इतिहास हम कुछ और समझते हैं।
हाँ। हम्म।
तो हिंदुस्तान में तो ये समस्या रही है कि फोकलोर को हमेशा थोड़ा सा पिंच ऑफ सॉल्ट के साथ लेना चाहिए।
बिल्कुल। हाँ। हाँ, हाँ।
जी सॉरी
बिल्कुल, नहीं नहीं, सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जो राजपूत नोबिलिटी थी उनका और मुगल नोबिलिटी के साथ, मुगल रूलिंग क्लास के साथ, वो तो एक पूरा बहुत ही अहम रिश्ता था। और अगर पॉपुलर कल्चर में भी देखें तो आज हम बात कर रहे हैं जो डिस्टॉर्टेड तरह की फिल्म्स आ रही हैं, जैसे आपने जिक्र किया पृथ्वीराज, उसके पहले अलाउद्दीन, लेकिन कुछ साल पहले जोधा अकबर आई थी फिल्म, और उसमें तो पूरा दिखाया, पूरा दिखाया उसमें जोधा अकबर में, तो वो तो वो तो गलत था, लेकिन जोधा अकबर में बिल्कुल अच्छी तरह से प्रेजेंट किया कि किस तरह से राजपूत नोबिलिटी से आई थी अकबर की वाइफ, और बहुत अच्छी तरह से दिखाया गया था।
जी पृथ्वीराज, जी जी बिल्कुल, पद्मावत आई थी, पद्मावत उसमें एक विलेनस कैरेक्टर खिलजी को एक विलेनस कैरेक्टर के तौर पे दिखाया था। जी जी
तो ये तो कॉम्पोजिशन ऑफ रूलिंग क्लास जो है वो जो उधर की तरफ से जो तुरानी, ईरानी नोबल्स कहते थे, तुर्की थे कुछ उसमें, कुछ मंगोल थे, तो वो तो मुगल की तरफ से जो रूलिंग क्लास है उसका हिस्सा थे।
जी जी। जी।
और सिर्फ दिल्ली की बात तो आपने कह ही दी और मैंने उसका समर्थन किया, लेकिन मान लो अगर हम दक्षिण की तरफ जाएं, अगर हैदराबाद की तरफ जाएं, वो भी मुगल साम्राज्य का ही हिस्सा था, दक्कन जो था उस समय, तो वहां पर भी हम देखेंगे कि किस तरह से जो लोकल एलिट्स थे वो भी उसी रूलिंग क्लास का हिस्सा थे।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और सिर्फ वहां भी नहीं हुआ, जिस तरह से इंडियनाइजेशन हुआ, जो रूलिंग क्लास है जिसको अशरफ कहते थे, जो नोबिलिटी थी, अगर हम बंगाल में देखें जिनको ढाका के नवाब जो थे, ये सभी लोग जो थे केवल मतलब ये उर्दू पर्शियन तो था, लेकिन उसके अलावा ये पीरियड है मिडीवल पीरियड, जिसमें जो आज की डेट में जिनको हम मॉडर्न इंडियन लैंग्वेजेस कहते हैं, इनका जो सारा इमरजेंस है ये इसी पीरियड से आता है।
जी। जी। हम्म। जी जी जी। हम्म। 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 हम्म।
दक्कनी भाषा, उर्दू भाषा थोड़ी लेटर पीरियड में।
जी। बिल्कुल।
बंगाल में अगर हम देखें तो जो बंगाली जो जो नो, नोबिलिटी है और जो रूलिंग क्लास थे, दे वर एज, मतलब वो अपने हिंदू जो लोग थे उनके जैसा ही उनका रहना सहना था, बंगाली बोलते थे, उनके नाम भी एक जैसे थे, वहां तो इतना अंतर भी नहीं रहा था।
बिल्कुल। हम्म। जी। बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
तो कहने का मतलब है, आपने पहले एक सवाल में कहा था कि एक इंटीग्रेशन हुआ इस पीरियड में, बहुत अच्छा शब्द आपने यूज किया कि जो एक इंटीग्रेशन हुआ सोशल लेवल पे इस पीरियड में, तो ये बिल्कुल ही इसको, इससे नजर हमारी हटा दी जा रही है।
जी। हम्म। हम्म। उसी को इरेज कर देना चाहते हैं। जी।
और 1000 years of foreign rule, ये शब्द हर समय आ रहा है, ये एक पूरा मिथक प्रमोट हो रहा है, फॉरेन रूल, ये बहुत ही गलत है।
ये एक मिथक मिथक प्रमोट किया जा रहा है।
ये तो बच्चा बच्चा समझता है कि जो ब्रिटिश थे और जो मुगल थे और जो दिल्ली सल्तनत के जो शासक थे उनमें और ब्रिटिश में क्या फर्क है।
हम्म। हम्म।
ये तो NCERT की जो सबसे पहली पुस्तक थी उनमें कैसे किस तरह से अंडरलाइन किया जाता था कि ड्रेन ऑफ वेल्थ क्या है, कि मुगल जो, जो शासक थे जितना भी अगर वो मान लो खर्चा करेंगे लेकिन वो भारत में खर्चेंगे, जो कुछ होगा यहाँ पर ही वो खर्चा, और ब्रिटिश जो है वो सारा कुछ ब्रिटेन में लेकर जाएँगे।
जी। जी। जी जी।
तो ये बच्चा बच्चा समझता है कि क्या अंतर है। और ये बहुत ही गलत है। और मैं फिर से ये आपको पॉइंट, एक लास्ट पॉइंट है इस पे कि आपने कहा कि ये जेम्स मिल जो ब्रिटिश हिस्टोरियन थे, सारी गड़बड़ उस, उस उनकी से शुरू होती है क्योंकि उन्होंने इस तरह से ये पीरियडाइजेशन दिया था, Hindu period, Muslim period और तीसरा शब्द था ब्रिटिश पीरियड।
हम्म। हम्म। जी। Hindu period, Muslim period, British period.
तो उनसे पूछा गया कि वो पीरियड फिर आप क्रिश्चियन पीरियड क्यों नहीं कहा? वो तो ऑब्वियस बात है, वो अपना नहीं कहेंगे कि ये क्रिश्चियन है।
जी। जी।
लेकिन ये कॉलोनियल पीरियड में ही सब, कॉलोनियल हिस्टोरियोग्राफी में ही काफी जड़ जो है ना ये वहाँ से है।
हम्म।
और प्रोफेसर बिपिन चंद्रा और रोमिला थापर और भी लोग हैं, उन्होंने ये हमेशा ये दिखाया है कि जो कम्युनल विचारधारा है इतिहास लेखन में, वो किस तरह से कॉलोनियल विचारधारा में रूटेड है।
जी जी। हम्म। जी।
और अगर इस चीज को हम समझ लें एक बार, तो हमें जो इनका जो सारी राजनीति है और पूरा जो है बहुत अच्छी तरह से हमें समझ आ जाएगा कि इसके रूट्स जो हैं, जड़ें जो हैं वो कॉलोनियल हैं।
हम्म। जी। जी। आपसे एक आखिरी सवाल, जो इतिहास अब जो पढ़ाया जाएगा NCERT की किताबों में से मेजर पोर्शंस हटा दिए गए हैं, जो इतिहास अब स्कूलों में पढ़ाया जाएगा छठी क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक, ये आज से 10-12 साल पहले 2014 के पहले के इतिहास जो पढ़ाया जा रहा था उससे क्या फ़र्क है?
हम्म, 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 हम्म,
जो बच्चे पढ़ के निक, निकलेंगे उनको उनके हिसाब से हिंदुस्तान का इतिहास में क्या फ़र्क आएगा?
हम्म। सबसे असल में सबसे डर की बात तो यही है कि एक जो एक सिविलाइजेशनल पूरा एक यूनिटी जो रही है हमारे देश की, उसको हम इंडिया कहें या भारत कहें, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, मेरे लिए एक ही है, उसको पूरा भंग कर दिया जा रहा है।
जी। हम्म।
और हिंदू अलग और मुस्लिम रूल को अलग करना, ताकि जो बच्चा बच्चा है वो जो अपना मुस्लिम सहपाठी है जो क्लास में बैठेगा उसके साथ, वो उसको इस नज़र से देखेगा, अरे तुम तो जो हो, तुम जो है, तुम तो वो फॉरेन रूलर की तुम जो हो, आप उनके सक्सेसर्स हैं, आप उन, हाँ वो आपके एंसेस्टर्स हैं।
हम्म। कि आज हमारे इतिहास पढ़ रहे हैं उनके एंसेस्टर्स हो।
और इस तरह से जो फूट डाली जाएगी, और देखिए जो स्टूडेंट्स बीए एमए करेंगे history में, उनके बारे में मुझे कोई चिंता नहीं है।
हम्म।
मुझे चिंता उनके बारे में है जो क्लास ट्वेल्व के, दसवीं के बाद, जो कि आमतौर से होता है, आम आम बच्चे जो है दसवीं तक इतिहास पढ़ते हैं, उसके बाद कोई इंजीनियर बना, कोई कुछ बना, हर अपनी टाइप लाइफ में अलग जाते हैं।
हम्म। ज़्यादातर लोग इतिहास पढ़ना बंद कर देते हैं।
और वही जो नाजुक एक पीरियड होता है, उसमें आप उनको एक पूरा डिस्टॉर्टेड इतिहास, और वो डिस्टॉर्टेड इस तरह से कि बिल्कुल वो क्या कहते हैं उसको नैरो माइंडेड होगा और जिसमें ये दोनों कम्युनिटीज़ के आपस में ये ये जो है चीज़ बढ़ेगी।
हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है कि यही कारण है कि जब पहली कम्युनल पहली पुस्तकें आई थी वाजपेयी पीरियड में जो लिखी गई थी आ, उनमें जो इतिहासकार थे उन्होंने उसमें त्रुटियाँ दिखाई थी और उस समय उन इतिहासकारों के अलावा आम जो पेरेंट्स थे वो उठ खड़े हुए थे और उन्होंने कहा कि हम नहीं चाहते कि हमारे बच्चों को इस तरह का जो डेंजरस आइडिया है, क्योंकि देखिए कम्युनलिज्म जो है वो एक तरह से रेसिज्म की तरह है, मतलब हमारा वर्जन ऑफ रेसिज्म।
हम्म। जी जी जी। हम्म। जी। जी बिल्कुल। हाँ।
तो कोई माँ बाप नहीं चाहते कि बच्चों को इस तरह की जो है समुचित और गलत टाइप की आइडियोलॉजी जो है वो एक यंग इम्प्रेशनेबल जो एक तरह के उनके जो मन है वो हो। तो सबसे ज़्यादा तो मुझे लगता है कि खतरा जो है ये छः class six seven eight nine ten उसके बाद तो बच्चा जो स्टूडेंट है वो सब समझता है और दस किताबें हैं उनके पास, दस चीज़ें हैं जहाँ पर वो देख सकते हैं, लेकिन वो पीरियड है जहाँ पे वो सिर्फ किताबों में टेक्स्ट बुक्स को देख रहे हैं।
जी। उसी चीज़ का है। समझदार हो जाएगा तो शायद उसके पास हम्म।
लेकिन I am always an optimist, मुझे लगा है जैसे पहली किताबें जो थी वो निकलेंगी तो हो सकता है इनकी भी गलतियां निकाली जाएंगी, लेकिन आज के डेट में हाँ बहुत ही एक तरह से एक एप्रीहेंशन है, क्योंकि आरएसएस की तरफ से जो उनका अखिल भारतीय इतिहास संकलन बोर्ड है उनकी तरफ से पूरी तैयारी है और उन्होंने पूरा ढांचा जो है वो तैयार करके रखा है, पूरा वैदिक पीरियड और हर्षा पीरियड और पूरा आप तो जानते ही हैं।
जी। जी। जी जी। जी। वो तैयार करके रखा है। जी। बिल्कुल। हाँ बिल्कुल हम लोग उसके बारे में जानते हैं।
हाँ तो।
तो, तो सुचेता जी आपने इन सब चीज़ों के बारे में हमको सचेत किया और मुझे यकीन है कि हमारे जो श्रोता हैं जो लोग हम लोगों को जो इस कार्यक्रम को जिन्होंने देखा है आ, वो ज़रूर ध्यान रखेंगे और अपने बच्चों को कम से कम जो इतिहास स्कूल में पढ़ के आएंगे उसकी ऑडिट करेंगे घर पे और उनको जिस तरह की इतिहास के बारे में हमने सुचेता जी से बात की उसके बारे में भी उनको आगाह करते रहेंगे। धन्यवाद।